Welcome to Sure Success. I hope you guys are doing great. तो आज मैं फिर से आप लोगों के लिए एक वीडियो लेके आया हूँ और यह वीडियो मैंने verb के ऊपर ही बनाया है। तो मैंने पहले एक वीडियो verb के ऊपर बना के रखी है, तो उसमें मैंने आपको क्या बताया था और वो था आपका verb का डेफिनेशन, और आपको मैंने verb के टाइप्स भी बताए थे और उनमें से मैंने दो टाइप्स आपको अच्छी तरह से एक्सप्लेन कर दिए हैं। और वो टाइप्स जो है वो है आपके ट्रांजिटिव verb और इंट्रांजिटिव verb, जिसको हम बोलते हैं सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया। उन दोनों verb को मैंने एक वीडियो में अच्छी तरह से एक्सप्लेन करके रखा है। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी हो ज़रूर से देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। चलिए आज का टॉपिक जो है वो है आपका लिंकिंग verb और ऑक्सिलरी verb. चलिए आज मैं आपको यह दो टॉपिक है जो समझाने वाला हूँ। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का फर्स्ट टॉपिक है लिंकिंग verb, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं संयोजक क्रिया। तो चलिए मैं आपको इसका पहले डेफिनेशन बता देता हूँ ताकि आपको यह समझ में आ जाए कि यह आखिर होता क्या है। तो लिंकिंग verb का मतलब है आपका संयोजक verb. तो इसका डेफिनेशन जो है वो इस प्रकार होगा, Linking verb is a verb that connects the subject to predicate. इसका मतलब कि अगर कोई verb अगर सब्जेक्ट और प्रेडिकेट को लिंक करता है, कनेक्ट करता है, तो उसे हम बोलते हैं लिंकिंग verb. चलिए मैं आपको इसका डेफिनेशन हिंदी में भी बता देता हूँ। इसका हिंदी में जो डेफिनेशन होगा वो इस प्रकार होगा, संयोजक क्रिया वह क्रिया है जिसके द्वारा कर्ता और विधेय को जोड़ा जाता है। तो यह है आपका डेफिनेशन संयोजक क्रिया का। तो चलिए मैं आपको कुछ एग्जांपल्स दे देता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए कि कैसे वर्ड्स होते हैं और कैसे सेंटेंसेस में ये वर्ड्स यूज होते हैं लिंकिंग। तो आपका एग्जांपल है is, was, remain, stay, were etcetera. तो यह सारे वर्ड्स है जिसको आप बोल सकते हैं लिंकिंग verb. यह, यह ऐसे वर्ड्स है जो कि आपको सब्जेक्ट और प्रेडिकेट को कनेक्ट करने में हेल्प करते हैं। तो चलिए मैं आपको सेंटेंसेस भी दे देता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए कैसे ये वर्ड्स जो है वो सब्जेक्ट और प्रेडिकेट को कनेक्ट करते हैं। तो आपका फर्स्ट एग्जांपल है he is a good boy. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ही जो है यह है आपका सब्जेक्ट यानी कि कर्ता, और ये रिमेनिंग पार्ट जो है यह है आपका प्रेडिकेट यानी कि विधेय। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इज, तो यह है आपका verb, और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इज जो है यह सब्जेक्ट और प्रेडिकेट को कनेक्ट कर रहा है, तो इसीलिए यह हो जाएगा आपका लिंकिंग verb. क्योंकि अगर ये इज नहीं होता तो ये मीनिंगलेस होता, जैसे कि ही अ गुड बॉय, इसका कोई मीनिंग नहीं होता। तो यहाँ पर इज है इसीलिए he is a good boy, वो एक अच्छा लड़का है, तो इसीलिए इज हो जाएगा आपका लिंकिंग verb. I hope कि आप सभी को समझ में आ गया होगा कि लिंकिंग verb क्या है। आपका नेक्स्ट एग्जाम्पल है She seems upset about the result. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सी एक सब्जेक्ट है और ये रिमेनिंग पार्ट प्रेडिकेट, और यहाँ पर सीम्स जो है यह है आपका लिंकिंग verb, क्योंकि यह दो सब्जेक्ट और प्रेडिकेट को कनेक्ट कर रहा है। अगर ये सीम्स नहीं होता तो यह सेंटेंस मीनिंगलेस होता। तो आई होप कि आपको लिंकिंग verb अच्छी तरह से समझ में आ गए होंगे। चलिए बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर, और वो है आपका ऑक्सिलरी verb, जिसको हम बोलते हैं हेल्पिंग verb. Auxiliary verb को हम हिंदी में बोलते हैं सहायक क्रिया, सहायक क्रिया। तो चलिए मैं आपको यह बता देता हूँ कि सहायक क्रिया यानी कि ऑक्सिलरी verb होता क्या है। तो आपका डेफिनेशन जो है वो इस प्रकार होगा। The verb which helps main verb to complete the meaning of the sentence is called an auxiliary verb. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डेफिनेशन क्या बोल रहा है कि अगर कोई verb अगर मेन verb को हेल्प करे सेंटेंस का मीनिंग अच्छी तरह से पूरा करने के लिए, तो उसे हम बोलते हैं ऑक्सिलरी verb. तो चलिए मैं आपको हिंदी में भी डेफिनेशन दे देता हूँ। वाक्य को पूरा करने के लिए अगर कोई क्रिया मुख्य क्रिया की सहायता करे उसे हम सहायक क्रिया कहते हैं, यानी कि ऑक्सिलरी verb कहते हैं। चलिए मैं आपको कुछ एग्जांपल्स दे देता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए कि ऑक्सिलरी verb होता क्या है। तो आपका फर्स्ट एग्जांपल है शी इज़ राइटिंग. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं राइटिंग जो है यह है आपका मेन verb, क्योंकि यह एक्शन डिनोट्स कर रहा है, तो यह राइटिंग मेन verb है। और ये इज़ जो है यह है आपका हेल्पिंग verb यानी ऑक्सिलरी verb, क्योंकि यह आपका सपोर्ट कर रहा है मेन verb को सेंटेंस की मीनिंग को पूरा करने के लिए। अगर ये इज़ नहीं होता तो यहाँ पर कैसे होता है सेंटेंस सी राइटिंग, तो ये पूरा मीनिंग नहीं होता, मीनिंगलेस होता। तो ये इज़ लगा के जो है मीनिंग को पूरा किया जा रहा है, तो इसीलिए ये हो जाएगा आपका ऑक्सिलरी verb. आई होप कि आपको ऑक्सिलरी verb भी समझ में आ गया होगा। चलिए मैं आपको कुछ और एग्जाम्पल्स दे देता हूँ। They have completed the task. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कंप्लीटेड जो है यह है आपका मेन verb, और आपका ये जो हेल्प, हेल्पिंग verb है यह है आपका हैव. तो ये हैव आपका मेन verb को हेल्प कर रहा है मीनिंग को, सेंटेंस की मीनिंग को पूरे करने के लिए। तो चलिए आपका नेक्स्ट सेंटेंस है वी आर डांसिंग. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डांसिंग आपका मेन verb है, और यहाँ पर आर जो है यह हो जाएगा आपका ऑक्सिलरी verb, क्योंकि यह सपोर्ट कर रहा है सेंटेंस को मीनिंगफुल बनाने के लिए। तो चलिए आई होप कि आप सभी को समझ में आ गया होगा, और आई होप कि आप लोगों के लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आता हो तो ज़रूर से लाइक कर दीजिए, और अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो अपडेट्स आप तक सबसे पहले पहुँचे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।